Hello students, JEE Advanced exam complete हो गया है। अब आप लोगों के मन में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि भाई पेपर जो है वो किस तरह का था, उसका लेवल कैसा था, 2023 के कंपैरिजन में इस साल जो पेपर था वो इजी था, डिफिकल्ट था या वैसा ही था। इसके अलावा जो expected cut-off क्या है और कितने मार्क्स पर कौन सी रैंक आ सकती है, या फिर जो लास्ट आईआईटी हमें कितने मार्क्स पे आईआईटी मिल सकता है या नहीं मिल सकता। तो इन सारे क्वेश्चंस का आंसर करने के लिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, फिर देखिए सबसे पहले तो हम पेपर के पैटर्न की बात कर लेते हैं। पेपर का जो पैटर्न है वो 2023 का एग्जैक्टली सेम ही पैटर्न है। वही जो पैटर्न पेपर वन का था वैसा ही paper pattern इस बार वन का है, और 2023 में जो पेपर टू का पैटर्न था वही पेपर टू का इस साल पैटर्न है। बिल्कुल भी चेंज नहीं किया। ये फर्स्ट टाइम ही हुआ है आईआईटी ने लगातार दो साल में सेम पैटर्न रिपीट कर लिया। पेपर वन में चार एससीक्यू थे, फिर तीन एमसीक्यू थे, फिर छः जो है नॉन नेगेटिव इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस और चार मैच द कॉलम जो सिंगल करेक्ट फॉर्म में दे रखे हैं। पेपर टू में वही चार एमसीक्यू, जो तीन चीज़ें हैं ये तो एज इट इज़ कैरी हो गई हैं पेपर वन और पेपर टू में। जो चार क्वेश्चंस का डिफरेंस हुआ बस पेपर वन में M T C S C Q format है और पेपर टू में न्यूमेरिकल पैराग्राफ, पैराग्राफ टाइप के क्वेश्चंस जिसमें आंसर जो है वो न्यूमेरिकल टाइप का है। एग्जैक्टली सेम ही पैटर्न जो है वो 2023 में भी था। तो आप ऐसे बोल सकते हैं कि भाई इस बार जेईई की तरफ से कोई भी सरप्राइजिंग एलिमेंट पेपर के पैटर्न में नहीं था। तो अब सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस में अगर हम मैथ्स की बात करते हैं तो मैथ्स में देखिए आप, अगर हम यहाँ देखें तो जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आए गए हैं वो है वेक्टर थ्री डी पार्ट से, और वो as expected vector three D definite integration इन्हीं से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो वेक्टर थ्री डी से आप देख सकते हो कि लगभग 19 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फिर उसके बाद में आप देखो तो एक बस सरप्राइजिंग एलिमेंट ये था कि इस बार फंक्शन से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं, फंक्शन से 13 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और आप यहाँ अगर हम देखें तो 11 मार्क्स के क्वेश्चंस प्रोबेबिलिटी से, प्रोबेबिलिटीज हर बार इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक जो यहाँ थोड़ा सा सरप्राइजिंग पार्ट ये था कि इस बार कॉम्प्लेक्स नंबर से एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था, वो भी आप इस क्वेश्चन को हमने कॉम्प्लेक्स नंबर में अलॉट तो कर दिया, बट उस क्वेश्चन में बाइनोमियल थ्योरम का ज़्यादा पार्ट था। तो कॉम्प्लेक्स नंबर जो चैप्टर है उससे इस बार बहुत ही कम पूछा गया है। एंड एक और जो है सीक्वेंस प्रोग्रेशन बहुत हैवी वेट चैप्टर होता है, उस सीक्वेंस एंड प्रोग्रेशन से भी क्वेश्चन जो है वो नहीं पूछा गया है। वैसे आप देख सकते हो कि जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो पहले जैसे 18 क्वेश्चंस आते हैं, पिछले दो साल से 17-17 क्वेश्चन आ रहे हैं एक एक पेपर में। तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर कम किए हैं दैट मीन्स इसका मतलब कुछ चैप्टर्स से वेटेज जो है वो वैसे ही कम होना था। बट फिर भी जो थीम है वो वही है जो हर साल की होती है। जो वेटेज जिन चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं उन्हीं चैप्टर से ही ज़्यादा क्वेश्चंस इस साल भी आए हैं।
branch के हिसाब से अगर हम देखें, पहले तो हम अगर जैसे 11th और 12th के syllabus के हिसाब से देखें तो 11th पार्ट से जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए, जो परसेंटेज weightage है वो 28% परसेंटेज है, जबकि 12th से जो परसेंटेज weightage है वो 73% है। हल्का सा थोड़ा सा 11 से कम पूछा गया है। जनरली ये जो weightage होता है वो 40% के आसपास मैथमेटिक्स में रहता है। 40% पार्ट जो है वो 11th का होता है और 60% पार्ट जो है वो 12th का होता है। तो weightage वाइज हम देख सकते हैं कि 12th पे ज़्यादा फोकस्ड है। जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं इजी, कितने मीडियम है, कितने डिफिकल्ट हैं, तो आप यहाँ अगर हम देखें तो टोटल 34 क्वेश्चंस हैं, उसमें मीडियम क्वेश्चंस जो है वो 20 क्वेश्चंस को हम मीडियम कैटेगरी में डाल सकते हैं, 8 क्वेश्चंस को डिफिकल्ट कैटेगरी में डाल सकते हैं और 6 क्वेश्चंस को हम इजी कैटेगरी में डाल सकते हैं। मार्क्स के हिसाब से अगर हम देखें तो टोटल 120 मार्क्स में से 70 मार्क्स का जो पेपर था वो मीडियम कैटेगरी का था, 30 मार्क्स का जो पेपर था वो डिफिकल्ट था और 20 मार्क्स का जो पेपर था वो ईजी था। मतलब आप ऐसे बोल सकते हो कि जिसकी सब्जेक्ट मोर देन एवरेज है वो 20 जो मार्क्स हैं ये बहुत इजीली अचीव किया जा सकता है, और जो ये डिफिकल्ट है 30 मार्क्स, इसके लिए आपकी सब्जेक्ट बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, तब भी आपसे ये क्वेश्चंस होंगे। थोड़ा सा आप ये देख सकते हैं भाई, ये जो मीडियम कैटेगरी में जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा हैं, तो मैथमेटिक्स में जो पिछले 2-3-4 साल का जो पैटर्न आप देखो तो उन पैटर्न के हिसाब से थोड़ा सा मैथमेटिक्स में एक्सपेक्टेशन थोड़ी सी ज़्यादा रहती है, जो हायर कैलकुलेशन, जो कैलकुलेशन थोड़ी सी इंटेंसिव रहती है। इस बार last year के पेपर्स के अकॉर्डिंग जो कैलकुलेशन है उतनी लेंदी नहीं है, थोड़ी सी कम है, इसलिए आप जो मैं ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो मीडियम कैटेगरी में डाले गए हैं। branch वाइज अगर हम देखें तो यहाँ आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो कैलकुलस से पूछे गए हैं। कैलकुलस, डिफरेंशियल कैलकुलस और इंटीग्रल कैलकुलस मिला के 50 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट weightage है वो अलजेब्रा का है, एज एक्सपेक्टेड यही रहता है। और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से भी ठीक ठाक क्वेश्चंस पूछ लिए गए हैं, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और वेक्टर थ्री डी से भी। ट्रिग्नोमेट्री से एज एक्सपेक्टेड आप देख सकते हो, ट्रिग्नोमेट्री से थोड़ा सा कम क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो और अगर हम अक्रॉस दी branch देखें तो जो आपको अलजेब्रा के जो क्वेश्चंस आए हैं वो थोड़े से डिफिकल्ट साइड में आए हैं, जबकि आप यहाँ देख सकते हो कि जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है उसमें जो लेंदी लेंदी कैलकुलेशन के जो क्वेश्चंस पूछे जाते थे हर साल, वो इस साल नहीं पूछे गए। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का जो सेक्शन है वो इजी पार्ट में आएगा। इंटीग्रल कैलकुलस जो है वो भी कोई खास डिफिकल्ट नहीं है, वो उसमें भी आप देख सकते हो कि लगभग 20 मार्क्स में से 16 मार्क्स जो है इजी और मीडियम कैटेगरी में है। डिफरेंशियल कैलकुलस में 7 मार्क्स हैं जो डिफिकल्ट कैटेगरी में डालोगे।
तो ओवरऑल जो आप देखो तो वही जो कैलकुलेशन वाला जो पार्ट है वो इस साल थोड़ा सा कम आया है एज़ कंपेयर टू 2023 और जो 2022 और 2021 में जो ज़्यादा आया था उसके कंपैरिजन में 2023 में ऑलरेडी थोड़ा कम कर दिया गया था और वो इस साल और ज़्यादा नॉर्मल कर दिया गया है। तो अगर हम मैथमेटिक्स के पेपर को ओवरऑल समराइज करें तो 2023 के कंपैरिजन में पेपर थोड़ा सा ईजियर साइड में था। आप ऐसे बोल सकते हैं कि जो एक नॉर्मल स्टूडेंट जिसके लगभग 100-120 मार्क्स आते हैं उसके लिए इस बार दो तीन क्वेश्चंस एक्स्ट्रा वो अटेम्प्ट कर सकता था एज कंपेयर टू 2023। तो इसका जो इफेक्ट आएगा वो आप कट ऑफ में भी देख सकते हैं।
हेलो एवरीवन, अभी आपने मैथ्स का JEE Advanced 2024 के पेपर का एनालिसिस देखा। अब अपन जो है वो केमिस्ट्री के पेपर का एनालिसिस देखते हैं। यदि सबसे पहले हम chapter-wise analysis देखें तो ये जो है वो कुछ फिजिकल केमिस्ट्री के चैप्टर्स हैं, जिनमें कि आप देखोगे कि एटॉमिक स्ट्रक्चर से जो है वो दो सवाल आए, दोनों सवाल बहुत ही आसान थे। यदि फिजिकल केमिस्ट्री में हम देखें तो एक केमिकल इक्विलिब्रियम और आयनिक इक्विलिब्रियम, जिसको हम इक्विलिब्रियम बोलते हैं एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, उस चैप्टर से एक भी सवाल नहीं है। जनरली जो है वो काफ़ी हैवी वेट चैप्टर भी होता है, हम क्लास में भी उसको काफ़ी ज़्यादा लेक्चर्स देते हैं, लेकिन एक भी सवाल जो है वो उसका नहीं था। इसके अलावा ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक की बात करें तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एज यूजुअल जैसे कार्बोनिल कंपाउंड्स का जो weightage है वो यदि हम देखें तो 11 मार्क्स का है, जो कि जनरली आप ऑर्गेनिक के पेपर में देखोगे तो ईयर ऑन ईयर हमेशा जो है वो ज़्यादा ही रहता है। यदि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें तो इनऑर्गेनिक में जो है वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, बॉन्डिंग, इन सब का जो weightage है वो काफ़ी ज़्यादा है। जैसे कोऑर्डिनेशन 15 मार्क्स का है, ये जो है वो बॉन्डिंग 11 मार्क्स का है। इनफैक्ट कोऑर्डिनेशन के भी आप सवाल देखोगे तो उनमें भी जो है वो बहुत सारे सवाल ऐसे थे। जैसे एक सवाल ऐसा था जिसमें अपने को नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल स्पीसीज पूछा था, तो उसमें भी कहीं ना कहीं आधे सवाल को सोल्व करने में कोऑर्डिनेशन का रोल था और कुछ दो तीन स्पीसीज थी जिनकी शेप को जानने में जो है वो बॉन्डिंग का रोल था। तो इसलिए ये जो केमिकल बॉन्डिंग और कोऑर्डिनेशन का जो weightage है वो हमेशा जनरली जो है वो जेई के पेपर में, चाहे वो जेई एडवांस हो चाहे जेईई मेन हो, जनरली जो है वो ज़्यादा रहता है। इस साल भी जो है वो इसका weightage काफ़ी ठीक था। हाँ, इनऑर्गेनिक में एक चीज़ हम जरूर देख सकते हैं कि मेटलर्जी से एक भी सवाल नहीं है। जनरली जो है वो लास्ट टू थ्री इयर्स के पेपर्स देखोगे तो उसमें मेटलर्जी से जेईई एडवांस एक सवाल पूछता ही पूछता है। क्वालिटेटिव एनालिसिस से जो दो सवाल आए थे वो पैराग्राफ बेस्ड थे और वो दोनों ही सवाल जो हैं वो एक्चुअल में रिलेटिवली काफ़ी डिफिकल्ट भी थे, थोड़े एम्बिगुअस भी थे, है ना। वो वैसा सा क्वालिटेटिव एनालिसिस जेईई एडवांस ने वापस पूछा है जो आज से 10 साल 15 साल पहले पूछता था।
नेक्स्ट यदि हम क्लास वाइज बात करें तो 11th का जो weightage था वो लगभग 21% था और 12th का जो weightage है वो 79% है। वैसे तो आ, ये जो 12th का weightage ज़्यादा आया है इसके दो रीज़न है। एक तो ये कि भाई जैसे ऑर्गेनिक में बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें कि एक सवाल में हाइड्रोकार्बन का भी रोल है और उसी सवाल में जो है वो कार्बोनिल कंपाउंड्स का भी रोल है, तो उस सवाल को फिर जो है वो कार्बोनिल कंपाउंड्स में ही इंक्लूड कर लेते हैं और कार्बोनिल कंपाउंड्स 12th का टॉपिक है तो इसलिए जो है वो 12th का weightage थोड़ा सा आपको ज़्यादा दिख रहा है। लेकिन एक्चुअली भी जो है वो जो इस बार का पेपर था वो थोड़ा सा ऐसे बैलेंस्ड नहीं था। एक्चुअल में जो है वो 11th के टॉपिक्स का जो weightage है वो रिलेटिवली कम था इन कंपेरिजन टू 12th। यदि ओवरऑल डिफिकल्टी की बात करें तो 14 क्वेश्चंस ऐसे थे जो कि इजी थे, 14 क्वेश्चन ही डिफिकल्ट थे। मतलब आप ऐसे मान सकते हो कि केमिस्ट्री के पेपर में या तो सवाल आसान थे या जो है वो डिफिकल्ट थे। तो यदि आपको बहुत अच्छा करना था पेपर में तो आपको बहुत ही सेलेक्टिव होके सवाल करने थे। ये जो डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं जो 49 मार्क्स के हैं या नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो 14 थे, उसमें जो है वो दो कैटेगरी के सवाल हैं। एक तो सवाल जो एक्चुअल में डिफिकल्ट थे और एक ऐसे सवाल भी जो रिलेटिवली थोड़े से एम्बिगुअस हैं, जिनका जो आंसर है वो एक्चुअल में अलग अलग बुक में अलग अलग दिया हुआ है। जैसे क्वालिटेटिव एनालिसिस के एक सवाल का आंसर जो है वो जो वोगल की एक बुक आती है उसमें जो है वो एक एडिशन में अलग है और एक एडिशन में अलग है। तो इसलिए कुछ सवाल जो एक्चुअल में जो है वो डिफिकल्ट थे वो तो डिफिकल्ट हैं ही हैं, और कुछ सवाल जो एम्बिगुअस थे उनको भी जो है उस डिफिकल्ट की कैटेगरी में मैंने लिया है, इसलिए जो डिफिकल्ट वाला पोर्शन है वो रिलेटिवली इजी के ऑलमोस्ट इक्वल है। नेक्स्ट यदि डिफरेंट सेक्शंस में जो है वो हम लोग डिफिकल्टी एनालिसिस करें तो एक्चुअल में आप ऐसे देख सकते हो कि फिजिकल में 24 जो मार्क्स के क्वेश्चंस हैं वो आसान थे। मतलब फिजिकल में एक भी सवाल ऐसा नहीं था जो कि डिफिकल्ट था। तो यदि वैसे हम across the physical, organic and inorganic देखें तो सबसे आसान जो पार्ट था वो फिजिकल का था। फिर उसके बाद ऑर्गेनिक में जो है वो डिफिकल्ट वाला पोर्शन जो है वो ज़्यादा था। उसका जो रीज़न है वो डेफिनेटली कुछ इक्के दुक्के सवाल इसमें जो है वो एम्बिगुअस भी हैं, और साथ साथ में जो है वो जितने भी ऑर्गेनिक के सवाल हैं, रेयरली कोई सवाल था जिसमें कि सिंपल एक रिएक्शन और हम उसका प्रोडक्ट लिख पाएँ या हम उसका आंसर कर पाएँ। सभी जो सवाल थे ऑर्गेनिक के वो ऐसे थे जिनमें हमें कम से कम जो है वो 5 या 7, किसी में तो जो है वो लगभग 15 या 20 रिएक्शंस एक साथ याद हों तभी जो है वो हम उस सवाल के सही आंसर तक या एंड आंसर तक पहुंच पाएंगे। इनफैक्ट इक्के दुक्के सवाल ऐसे भी थे जिनमें कि जो है वो हमें पहले ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अपने नॉलेज से जो है वो फाइनल प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है और then जो है वो अपने को फिजिकल केमिस्ट्री का यूज़ करके जो है वो आगे उस प्रॉब्लम को सोल्व करना है। तो ऑर्गेनिक वाला जो पार्ट था वो रिलेटिवली मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट था in comparison to physical and inorganic. Inorganic में भी डेफिनेटली जो इजी वाला सेक्शन था वो फिजिकल के बराबर था, लेकिन जो है वो डिफ़िकल्ट वाला पोर्शन भी जो है वो लगभग 17 मार्क्स ऐसे थे जो डिफ़िकल्ट थे। और ओवरऑल वैसे यहाँ पे हम देख भी सकते हैं कि फिजिकल का ओवरऑल weightage भी रिलेटिवली कम था, जो कि जनरली नहीं होता। जैसे आप last year के पेपर की बात करेंगे 2023 या उससे पहले 22, 21, तो जनरली फिजिकल का जो weightage है या मतलब तीनों का weightage है वो लगभग बराबर सा रहता है, और यदि हल्का फुल्का ज़्यादा रहता है तो वो फिजिकल का ही रहता है। लेकिन इस साल के पेपर में जो है वो weightage फिजिकल का रिलेटिवली कम भी हुआ, फिजिकल रिलेटिवली आसान भी हुई, और जो है वो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक का जो weightage है वो रिलेटिवली डिफिकल्ट भी हुआ। तो ये जो है वो अपना topic wise, section wise difficulty analysis था। यदि हम ओवरऑल पेपर को देखें तो last year के कंपैरिजन में केमिस्ट्री का जो पेपर है वो रिलेटिवली जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट साइड में, last year के कंपैरिजन में रिलेटिवली थोड़ा डिफिकल्ट भी है। last year थोड़े से जो एम्बिगुअस क्वेश्चंस थे वो नहीं थे, इस बार जो है वो दो तीन सवाल ऐसे हैं जो एम्बिगुअस हैं, जिनका इंतजार सब लोगों को रहेगा कि फाइनली JEE Advanced उसका क्या आंसर देता है।
तो मैथ्स और केमिस्ट्री का एनालिसिस आपने देख लिया। अब अपन फिजिक्स के पेपर का एनालिसिस करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं chapter-wise analysis से। तो chapter-wise analysis में जैसे ये जो जो चैप्टर से जितने क्वेश्चंस आए और कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आए ये दिख रहे हैं अपने को। तो इस तरफ देखो हाईएस्ट weightage जो अपने को दिख रहा है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का है। ओवरऑल देखें अपन तो ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म वाला हिस्सा है इससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हैं जो यूजुअली हमेशा आते हैं। अगेन ऑप्टिक्स जो है ज्योमेट्रिकल और वेव ऑप्टिक्स मिला के छः क्वेश्चन आए, ठीक है। ऑप्टिक्स का भी weightage यूजुअली जो है वो ज़्यादा होता है। इन सब चीज़ों में एक चीज़ जो नोटिस करने वाली है, एक दो बड़े नाम हैं, big names that are missing. Capacitance के पास जो करंट इलेक्ट्रिसिटी होता है उसका एक भी क्वेश्चन नहीं आया, तो that is a big thing कि करंट इलेक्ट्रिसिटी का एक भी क्वेश्चन नहीं आया, जिसमें अपन इंस्ट्रूमेंट्स भी पढ़ते हैं, एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, nothing related to current electricity was asked. एक और जो बड़ा नाम मिसिंग है वो यहाँ पर अपन मैकेनिक्स में देखें तो सेंटर ऑफ मास या वर्क पावर एनर्जी, इनके कॉम्बिनेशन से क्वेश्चंस बनते हैं बहुत सारे, वो बड़े नाम मिसिंग है। लेकिन उनका एप्लीकेशन कंप्लीटली मिसिंग नहीं है, क्योंकि सेंटर ऑफ मास जो है जैसे क्वेश्चन में लग रहा था, बट जो चैप्टर हमने यहाँ पर असाइन किए हैं क्वेश्चंस को वो इस बेसिस पे किए हैं कि अगर मान लो, मान लो किसी क्वेश्चन में दो या तीन चैप्टर का मिक्सचर लग रहा है, कि एक क्वेश्चन है जिसमें एस एच एम भी लग रहा है और सेंटर ऑफ मास भी लग रहा है, तो उसको एस एच एम असाइन किया है, वो वाला चैप्टर असाइन किया है जो कि बाद में पढ़ाया जाता है, तो इसलिए वो क्वेश्चन एस एच एम में काउंट हो गया, जबकि उसमें सेंटर ऑफ मास के भी कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहे होंगे। तो it's not like centre of mass is completely missing, but yes one of the big names that is missing is current electricity. आगे बढ़ते हैं।
क्लास 11th और 12th में किस तरह का distribution था पेपर में, तो ये फिजिक्स के पेपर की एक जो बात है जो कि डिफरेंट फ्रॉम केमिस्ट्री और मैथ्स थी कि बहुत ही इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड पेपर था। Usually what we expect is 12th वाले पोर्शन से ज़्यादा weightage आएगा, सिक्सटी फोर्टी का distribution अपन एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन इस टाइम उन्होंने बहुत ही ज़्यादा यूनिफॉर्म पेपर distribution रखा, ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। 58 मार्क्स का, अ, जो क्वेश्चंस आए थे वो इलेवेंथ मार्क्स, इलेवेंथ क्लास से आए थे और 62 मार्क्स के जो क्वेश्चन थे वो क्लास ट्वेल्थ से थे। So this was a very good thing कि इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड पेपर आया था। ये difficulty level का distribution है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे दूँ, जैसे 14 questions difficult, 11 medium and 9 easy mark किए हुए हैं। तो difficulty level जो मार्क किया है, अ, फिजिक्स में, उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं कि हम जानते हैं कि फिजिक्स में वो लैंग्वेज वाला बैरियर होता है, जब कोई क्वेश्चन करना है अपने को तो अपन फर्स्ट हर्डल पे ही अटक जाते हैं कि क्वेश्चन की लैंग्वेज इतनी मुश्किल होती है कि हमें वो क्लियर नहीं हो पाता कि कैसे प्रोसीड करना है। और अगर वो फर्स्ट हर्डल क्लियर हो जाए तो questions become so question become so easy कि जितने लाइन लग के क्वेश्चन लिखा गया उससे कम लाइन्स में तो आंसर आ जाता है। तो कुछ क्वेश्चंस मैंने इसमें डिफिकल्ट में ऐसे डाले हैं जिसमें कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स का मिक्सचर किया गया था, ऐसी लैंग्वेज का यूज़ किया गया था जो पहले नहीं देखा था हमने। जैसे फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन में वेव ऑप्टिक्स और एसएचएम का मिक्सचर कर दिया गया था, which is which has never been seen earlier, किसी क्वेश्चन में हमने कभी नहीं देखा। तो वो क्या है, उस क्वेश्चन का परसेप्शन लैंग्वेज डिफिकल्ट हो जाती है। इवन दो अगर आप उसको, अ, वो लैंग्वेज वाले हर्डल को पार कर लेते हो, then, then that question becomes easy, but उसको मैंने डिफिकल्ट में रखा, इसलिए नंबर ऑफ डिफिकल्ट क्वेश्चंस थोड़े से यहाँ पर ज़्यादा है। फिर ये है section-wise distribution. तो section-wise distribution देखो आप, तो जैसे मैकेनिक्स पार्ट 1 में बता दूं आपको कि मैकेनिक्स पार्ट 1 से हमारा मतलब है काइनेमेटिक्स से लेकर रोटेशन तक, और मैकेनिक्स पार्ट 2 से हमारा मतलब है फ्लूइड मैकेनिक्स से लेकर साउंड वेव्स तक। मतलब फ्लूइड मैकेनिक्स हो गया, इलास्टिसिटी हो गया, अ, S H M, waves on string, sound waves और ग्रेविटेशन। तो मैकेनिक्स पार्ट 1 से क्वेश्चंस तो आए, लेकिन सारे देखो डिफिकल्ट लेवल वाले ही आए। मतलब ये काम नहीं चलेगा अपने से कि मान लो रोटेशन में हमको सारे बेसिक्स आते हैं, लेकिन कंबाइंड रोटेशनल और ट्रांसलेशनल मोशन हमारा वीक है, तो फिर आपसे रोटेशन के क्वेश्चंस नहीं होंगे। जो भी क्वेश्चन आए थे वो डिफिकल्ट लेवल के ही आए थे। बाकी सब में आप देखेंगे जैसे थर्मल फिजिक्स है, इसमें मीडियम लेवल की ज़्यादातर जो मार्क्स आए हैं अपने ईजी 7 मार्क्स के क्वेश्चन है और 4 ही मार्क्स के डिफिकल्ट है। थर्मल फिजिक्स वाज ईजी कि अगर आपको वो पोर्शन आता है तो आप आराम से उसमें स्कोर कर सकते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म तो जैसा एक्सपेक्टेशन होता है ना अपना distribution का, वैसे ही था कि चलो ईजी तो कम थे but most of the questions were medium level और थोड़े से क्वेश्चंस डिफिकल्ट लेवल थे। और वैसे अगर आप ओवरऑल distribution देखो तो 33, 38, 49, और इस 49 में जैसा कि मैंने कहा था कि अगर आप वो लैंग्वेज समझ लो तो इनफैक्ट इसमें से कई सारे क्वेश्चंस इधर शिफ्ट हो सकते हैं। तो काफ़ी इवन सा distribution हो जाता कि ईजी और डिफिकल्ट जो थे वो थोड़े से कम और मीडियम जो है वो थोड़े से ज़्यादा, जो नॉर्मली अपन किसी भी JEE Advanced paper में फिजिक्स में एक्सपेक्ट करते हैं। तो, अ, कीप this in mind कि ये distribution में ये जो क्वेश्चंस हैं ये कैलकुलेशन के बेसिस पे डिफिकल्ट नहीं बोले गए, अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे भी डिफिकल्ट बोले गए।
So this was the physics summary. अब अपन थोड़ा सा ओवरऑल समरी की बात करते हैं कि ओवरऑल ये जो पूरा पेपर था, where does it stand in comparison to 2023, आपके कट ऑफ मार्क्स क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो आप और कितने मार्क्स पे आपको आईआईटी में कोई branch मिल जाएगी, ये क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हो। That is an estimate from us. तो सबसे पहले तो देखो difficulty level का जो distribution है सब्जेक्ट वाइज, हमने सबको इंडिविजुअली सब्जेक्ट वाइज आपको बता दिया। अब एक साथ देखो मैथ्स में आप distribution देखो 20 इजी, इजी क्वेश्चंस जो थे 20 मार्क्स के, फिर 70, फिर 30, केमिस्ट्री में 49, 22, 49 और फिजिक्स में 33, 38, 49। Now the thing that I was talking earlier, ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो फिजिक्स के 49 क्वेश्चंस में आपको कैलकुलेशन जितनी मुश्किल लग रही है उससे आसान कैलकुलेशन मैथ्स के 70 मार्क्स के क्वेश्चंस में मिलेगी ना। ये मैथ्स के मीडियम लेवल के जो 70 मार्क्स हैं, हो सकता है इनमें कैलकुलेशंस फिजिक्स केमिस्ट्री के डिफिकल्ट से भी ज़्यादा मुश्किल हो। So this is different criteria use किया गया डिफिकल्ट मार्क, डिफिकल्ट को मार्क करने के लिए। सो डोंट जज लाइक दिस कि मैं अच्छा मैथ्स का पेपर तो बहुत ईजी था, ठीक है। तो ये ओवरऑल distribution है। तो ये जो मार्क्स हैं आप इजीली समझ सकते हैं कि देखो 360 में से 102 मार्क्स तो ईजी टू स्कोर थे, है ना। अभी मैं आपको कट ऑफ बताऊंगा तो you will realise कि कट ऑफ क्लियर करना एक्चुअली ईजी था कि अगर अपन ने सिंसियरली सारे चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ा है और हम, अ, बेसिक लेवल ऑफ नॉलेज रखते हैं तो इन कट ऑफ मार्क्स से आगे जाने का अपना जो चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाई थे। ये देखो, ये जो है ये स्प्लिट ऑफ मार्क्स है इलेवन ट्वेल्थ का, इंडिविजुअली हमने आपको बताया था एंड यू कैन सी यहाँ पे पूरी समरी कि physics was very evenly distributed और मैथ्स और केमिस्ट्री वाज वेरी स्क्यूड कि ट्वेल्थ का ज़्यादा weightage है और 11th का कम है। बट इसमें एक बात वो ध्यान रखनी है जो मैंने आपको बताई थी, इन ट्वेल्थ के मार्क्स में हो सकता है 11th के चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट्स लग रहे हैं, लेकिन बिकॉज ट्वेल्थ का कॉन्सेप्ट भी लग रहा है तो वी हैव असाइंड ट्वेल्थ वाला chapter. Now let's talk about cut off marks. तो हमारे हिसाब से जो ओवरऑल पेपर था, केमिस्ट्री का पेपर last year से हल्का सा डिफिकल्ट था। मैथ्स का जैसा कि सर ने बताया कि last year से थोड़े से आप 3-4 क्वेश्चन एक्स्ट्रा कर सकते थे, थोड़ा सा कंपैरेटिवली लेवल नीचे आया था। और फिजिक्स का भी ओवरऑल समरी यही है कि जो पेपर था वो 2023 की तुलना में थोड़ा सा ईजी हुआ था, like you can attempt 4 और 5 क्वेश्चंस एक्स्ट्रा। तो अगर हम देखें कि C R L common rank list के हिसाब से कट ऑफ देखें JEE Advanced क्वालिफाई करने की, तो वो जो कट ऑफ है वो अराउंड 90 से 100 के बीच में जाएगी, हमारी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग 90 से 100 के बीच में जाएगी। और इसी को अगर आगे अपन बोलें कि ये तो कॉमन रैंक लिस्ट में कट ऑफ है जो कि क्वालिफाई होने के लिए, क्वालिफाई होना डज नॉट गारंटी college मिलना, है ना। तो आईआईटी में, किसी भी आईआईटी में कोई भी लास्ट से लास्ट branch मिलने के लिए जो कट ऑफ है, तो from our expectation, uh, OBC category की बात करें अगर, तो that should lie somewhere around 105 marks, 105 के आसपास जाना चाहिए। मतलब प्लस माइनस 5-10 मार्क्स तो हो सकता है, बट 5 मार्क्स का प्लस माइनस हम एक्सपेक्ट करते हैं, 105 मार्क्स के आसपास जाना चाहिए cut off for getting a seat into IIT।
ठीक है। और जनरल कैटेगरी के लिए अगर बात करें, द सेम थिंग जो ओबीसी के लिए 105 बोला मैंने, जनरल कैटेगरी के लिए आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अराउंड 115 से 120 मार्क्स के आसपास, इस रेंज में। So this is from what we have analysed. हमने स्टूडेंट से बात करी, हमने पूरे पेपर की एनालिसिस करी, कंपेयर किया उसको 2023 से। तो आई थिंक ये एक एस्टिमेट आपको अच्छे से अंदाज़ा लगा देगा कि आप करेंटली कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। जो आपका ये जो फाइनल रिजल्ट आने से पहले का ड्यूरेशन है, उसमें जो एनजाइटी होती है, जो घबराहट होती है, उसको दूर करने में आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। That's all from us, thank you.